जब आप जब आप परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं, नंबर एक, धन्यवाद कब किया जाता है? जब हम खुश होते हैं, आनंदित होते हैं, या जब हम मुसीबतों से बाहर निकल जाते हैं, तो तब हम क्या करते हैं? धन्यवाद का बलिदान चढ़ाते हैं। और फिर लिखा है कि संकट के समय मुझे पुकार और मैं तुम्हें छुड़ाऊंगा, फिर तुम महिमा करेगा। पुकारना कब चाहिए? पुकारना तब जब संकट में होता है। और धन्यवाद कब करना चाहिए? जब परमेश्वर में आनंदित होता है। हालेलुया। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम जब मुसीबत में होते हैं तो हमें ये नहीं पता होता कि हमें धन्यवाद करना है या हमें पुकारना है। लेकिन प्रभु का वचन स्पष्ट रीति से कहता है कि परमेश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ा और परम प्रधान के लिए अपनी मन्नतें पूरी कर। जो आपकी मन्नतें आप पूरी करते जाएं, खुदा को एक स्पष्ट भेंट जो है, खुदा को एक उत्तम भेंट है प्रभु के आगे, वो धन्यवाद करते रहें। और जब भी आप संकट में पड़े, जब भी आप संकट में पड़े तभी आप पुकारें। हालेलुया। यहाँ परमेश्वर के वचन से लिखा है कि अब परम प्रधान के लिए अपनी मन्नतें पूरी कर। तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, आपको ये पता होना चाहिए कि धन्यवाद जब भी खुदावंद आपको ब्लेस करे, जब भी प्रभु आपको आशीष करे, जब भी प्रभु आपको हील करे, या खुदावंद छोटी से छोटी और बड़ी सी बड़ी बरकत आपको जब देता है परमेश्वर, तो आप उसका धन्यवाद करें। धन्यवाद के बहुत से तरीके मेरे बहन भाई, धन्यवाद के ये तरीके कि आप गा के भी धन्यवाद कर सकते हैं। धन्यवाद का ये होता है कि आप बैठ के कुछ देर धन्यवाद कर सकते हैं। धन्यवाद का ये होता है कि कई बार हम कहते हैं कि संगति करा के प्रभु का धन्यवाद करें कि प्रभु ने हमें ये किया तो हम इसके लिए हम प्रभु, आइए हम प्रभु की महिमा के लिए एक छोटी सी संगति करते हैं, ये भी धन्यवाद होता है। धन्यवाद का ये होता है कि हम परमेश्वर के भवन में आके अपनी टेस्टमनी को देते हैं। धन्यवाद का ये तरीका होता है कि हम आ, खुदा के दासों को अपने घर बुला के जब हम है ना इनवाइट करते हैं, प्रार्थना करवाते हैं या खाना खिलाते हैं, हम बोलते हैं कि ये धन्यवाद है कि खुदा ने हमारे लिए क्या। धन्यवाद का ये होता है हम संगत में जाके, चर्च में जाके कुछ मिठाइयाँ को बांटते हैं, ये भी एक धन्यवाद है कि प्रभु ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। हालेलुया। हम।